ये जो परिच्छा हुई है ये भारती जनता पार्टी की सरकार में लगातार इसी तरह पेपर लीक हो रहे हैं इसी तरीके से परिच्छाएं नहीं हो पारी हैं आने वाले समय में यही बिरोजगान नौजवान भारती जनता पार्टी के खिलाफ मददान करेंगे और भारती ज उत्ताव प्रदेश में भादी जनता बाड़ी का सफाया होगा और इसलिए सफाया होगा अभी अभी आपने मुख्यमंती जी को पैदल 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 चलते देखा था जो अभी से पैदल हो गए हूँ और मार्च करते देखा उनको आपने मार्च करते हुए जब मार्च आएगी तो जनता इनका मार्च कर देगी एकस्प्रेस वे बना लेकर परताब गड़ को भी अच्छी सड़कों से जोडने के लिए और परताब गड़ को विकास से जोडने के लिए काम करेंगे एक बात जरूरी है इतना अन्याय कहीं नहीं हुआ होगा जितना परताब गड़ में समाजवादी कारकरताओं के उपर जूटे मकदमें लगे हैं बड़े पेमाने पर अन्याय हुआ है ये अन्याय जो हुआ है मैं अपील करताओं जन्ता से कि अन्याय करने वाली सरकार का सफाया करें और जो अपमानित हुए हैं इतना अपमान किसी जगें नहीं हुआ होगा जितना समाजवादियों का और जन्ता का अपमान यहां पर हुआ है ये गोरगपुर में तो अभी वैपारी मरे हैं याद कीजिए प्रताब गड़ का एक वैपारी मुखंदी से मिल करके आया था उसके बाद यह हत्या हुई थी कौन नहीं जानता ये सरकार में हत्या हो रही और अभी बनारस में एक तीन साल की बेटी के साथ क्या हुआ कौन नहीं जानता क्या हुआ है ये घटनाए बढ़ रही है और उत्तव परदेश से भाती जनता पाड़ी हटेगी क्योंकि महंगाई का इनके पास जवाब नहीं है आज पेट्रॉल सो रुपेज उपर चला गया कोई सिलिंडर नहीं भरवा पा रहा है आए दोगनी हुई के नहीं हुई बताइए धान किसका खरीदा गया किसी किसान का धान नहीं खरीदा गया होगा जिलाद देश को जेल भेजा गया है यह याद रखें जो लोग इस सरे का कारवाई कर रहे हैं हमें न्याले पर भरोसा है न्याले न्याय करेगा यह कौन है किनका नाम ले रहो आप क्यों ले नाम ले रहो यह कौन है कौन है यह कौन है अरे पतकार सहाथियो आप भी सरकार अठाना चाहते हैं हम जानते हैं